तो आपको बता दे प्रधान मंस्वी के तीस्वे कारेकाल के बाद ये पहला मन की बात कारेकरम था जिसमें पर्यावरन डिवस पर एक अभ्यान हो इस तरह की शिरूबात हुई एक पेड मा के नाम पर लगाएं इस बात का जिकर किया पेम मोधी कहते हैं कि हर कोई अपनी मा के लिए पेड लगा रहा है हर कोई अपनी मा के लिए एक प्रेम अलग तरीके से दिखाता है लेकिन इस अभ्यान के लिए दूसरों को प्रेवित करें धर्ती हमारी मा की तरह होती है और सभी के प्रयास से बन्ने छेतर का विकास होगा तो आप जरूर कहेंगे मा, हम सब के जीवन में मा का दरजा सबसे उंचा होता है, मा हर दुख सहकर भी अपने बच्चे का पालन पोर्षन करती है, हर मा अपने बच्चे पर हर स्नेह लुटाती है, जन्मदात्री मा का ये प्यार हम सब पर एक कर्ज की तरह होता है, जिसे कोई चुका नहीं सकता, मैं सोच रहा था, हम मा को कुछ दे तो सकते नहीं, लेकिन और कुछ कर सकते हैं क्या, इसी सोच में से, इस वर्ष, विश्व परियावरन दिवस पर, एक विशेश अभियान शुरू किया गया है, इस अभियान का नाम है, एक पैड मा के नाम, मैंने भी एक पैड अपनी मा के नाम लगाया है, मैंने सभी देशवासियों से, दुनिया के सभी देशों के लोगों से, यह अपील की है, कि अपनी मा के साथ मिलकर, या उनके नाम पर, एक पैड जरू लगाएं, और मुझे, यह देखकर बहुत खुशी है, कि मा की इस मुर्ती में, या उनके सम्मान में, पैड लगाने का अभियान, तेजी से आगे बढ़ रहा है, लोग, अपनी मा के साथ, या फिर, उनकी फोटो के साथ, पैड लगाने की तस्वीरों को, सोशल मिडिया पर साजा कर रहे है, हर कोई, अपनी मा के लिए, पैड लगा रहा है, चाहे वो अमीर हो, या गरीब, चाहे वो कामकाजी महिला हो, या ग्रहेनी, इस अभियान ने सब को मा के प्रती, अपना स्नेह जताने का समान अवसर दिया है, वो अपनी तस्वीरों को, हैस्टेग, प्लांट फॉर मदर, और हैस्टेग, एक पैड मा के नाम, इसके साथ, साजा करके, दूसरों को प्रेलित कर रहे हैं, साथ, प्रधान मंत्री नरीनर मोदी को आप सुन रहे थे, पेड लगाने के लिए उन्होंने कहा, एक कैम्पेंग की शिरुवात करते हैं, और मा के नाम पर पेड लगाया जाएगा, इसके अलावा, अगले महिने से पैरस ओलंपिक शुरू हो रहा है, ज्वानकारी उन्होंने की खिलाडी दिल भी जीतेंगे, मैडल भी जीतेंगे, चेयर फर भारत, यानि की चेयर करने को कहा है, उन्होंने उत्सा बढ़ाने को कहा है, और कहा है कि जतना चेयर आप कर सकते हैं, जतना उनका उत्सा पढ़ा सकते हैं, अपनी तरफ से जरूर बढ़ाएगा, क्योंकि मेहन करके वो महां तक पहुचे हैं और जीतेंगे भी मेरे प्यारे देश्वासियों अगले महिने इस समय तक पेरीस ऑलेंपिक शुरू हो चुके होंगे मुझे विश्वास है कि आप सब भी ऑलेंपिक खेलों में भारतियों खिलाडियों का उत्सा बढ़ाने का इंतजार कर रहे ह हांगे मैं भारतिये दल को ओलेंपिक खेलों की बहुत बहुत सुक्तमानाई देता हूं हम सब के मन में टोक्यों ऑलेंपिक की यादें अब भी ताजा हैं टोक्यों में हमारे खिलार्यों के प्रदर्शन ने हर भारतिये का दिल जीत लिया था टोक्यो ऑलेंपिक के बाद से ही हमारे एक्लिट्स पैरीस ऑलेंपिक की तैयारों में जी जान से जुटे हुए थे सभी खिलाडियों को मिला दे तो इन सबने करीब 900 900 इंटरनेशनल कंपेडिशन में हिस्सा लिया है यह काफी बड़ी संख्या है साथियों पैरीस ऑलेंपिक में आपको कुछ चीजें पहली बार देखने को मिलेगी शुटिंग में हमारे खिलाडियों की प्रतिवा निखर कर सामने आ रही है टेबल टेनिज में मैन और विमेन दोनों टीमें क्वालिफाइ कर चुकी है भारतिये शॉटगन टीम में हमारी शुटर बेटियां भी शामिल है इस बार कुस्ती और गुड़सवारी में हमारे दल की खिलाड़ी उन केटगरीज में भी कम्पिट करेंगे जिन में पहले वे कभी शामिल नहीं रहे इससे आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि इस बार हमें खेलों में अलग लेवल का रोमांच नजर आएगा आपको ध्यान होगा कुछ महिने पहले वर्ल पारा एथलेटिक्स चैंपिन्शिप में हमारी बेस परफॉर्मस रही है वहीं चेस और बेड्मिंटन में भी हमारे खेलाडियों ने परचम लहराया है अब पुरा देश यह उमीद कर रहा है कि हमारे खेलाडी आलेम्पिक्स में भी बहतरीन प्रदर्शन करेंगे इन खेलों में मैडल्स भी जितेंगे और देश वाचों का दिल भी जितेंगे आने वाले दिनों में मुझे भारतिय दल्द से मुलाकात का अवसर भी मिलने वाला है मैं आपकी तरप से उनका उत्सावर्दन करूँगा और हाँ इस बार हमारा हैस्टेग चियरफर भारत है इस हैस्टेग के जरीए हमें अपने खिलाडियों को चियर करना है उनका उत्सावर्दन बढ़ाते रहना है तुम मोमेंटम को बनाए रखिये आपका ये मोमेंटम भारत का मैजिक दुनिया को दिखाने में मदद करेगा